तो कल गोंडा में बड़ा train hadsa हुआ। चंडीगढ़ से डिब्रूगढ़ जा रही dibrugarh express के पांच डब्बे पटरी से डिरेल हो गए। train हादसे में तीन लोगों की मौत हुई, जबकि तैंतीस लोग इसमें घायल हुए। हादसे पर cm yogi ने ट्वीट कर दुख जताया। वहीं हादसे को लेकर रेलवे ने आर्थिक मदद का भी ऐलान किया। जान गंवाने वाले लोगों के परिवारों को दस दस लाख की मदद रेलवे करेगा। रेलवे ने जांच के आदेश दिए हैं। आपके टीवी स्क्रीन पर कुछ तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। रेल हादसे के बाद rescue operation चला, अधिकारी भी तत्काल मौके पर पहुंचे। दूसरी ट्रेन से यात्रियों को फिलहाल अब अपने अपने गंतव्य की तरफ रवाना कर दिया गया है। तो ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं गोंडा में किस तरह से कल रेल हादसा हुआ था। कई पटरियां जो है वो डिरेल हो गई थी, तीन यात्रियों की इसमें मौत हुई, तैंतीस लोग घायल हुए। आ, rescue operation वहां पर चलाया गया। मौके पर अधिकारी तुरंत पहुंचे, तुरंत वहां पर घायलों का संज्ञान लिया, दुर्घटना कैसे हुई इन सब बातों को की भी जानकारी ली और अब दूसरे ट्रेन से इन सभी यात्रियों को अपने घर की तरफ रवाना कर दिया गया है।
एक एक करके कोच को हम वापस पटरी पे या उसको ढकेल के दूसरी तरफ कर रहे हैं। तो जितनी जल्दी हो सकेगा हम कोशिश कर रहे हैं। अभी वही मैं चेक कर रहा हूँ कितनी जल्दी इसको कर सकें। हमारे पास जो भी इक्विपमेंट चाहिए थी सारी हैं अभी, और जल्द से जल्द हम इसको ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं।
और रेलवे ने मृतकों के परिजनों और घायलों के लिए आर्थिक मदद का ऐलान किया है। मृतकों के परिजनों को दस दस लाख, गंभीर घायलों को ढाई ढाई लाख और अन्य घायलों को बताया जा रहा है कि पचास हजार रुपए की मदद की घोषणा की गई है।
जो कैजुअल्टीज और जो घायल हुए हैं उनमें जो कैजुअल्टीज हैं उनके लिए हमारा बढ़ा हुआ एनहांस्ड एक्सग्रेशिया कॉम्पेंसेशन दिया जाएगा। कैजुअल्टीज के लिए 10 लाख और जिनको सीरियस इंजरी, जिसको हम ग्रीवस इंजरी बोलते हैं, उनको ढाई लाख और जो सिंपल इंजरीज हैं उनको पचास हजार का मुआवजा दिया जाएगा।
और उधर गोंडा रेलवे हादसे पर रेलवे ने बड़ा दावा किया है। सूत्रों के हवाले से खबर है कि ट्रेन के लोको पायलट ने हादसे से पहले धमाके की आवाज सुनने का दावा किया। दावा है कि रेलवे को शक है कि ये कोई साधारण हादसा नहीं बल्कि कोई बड़ी साजिश हो सकती है। वहीं उत्तर प्रदेश के डीजीपी ने इस दावे को पूरी तरह से नकार दिया और कहा कि ट्रेन हादसे से पहले कोई धमाका नहीं हुआ और ना ही हादसे के पीछे कोई टेरर एंगल दिखाई पड़ रहा है। तो ये तस्वीरें आ रही हैं, आज सुबह की तस्वीर है। हालांकि एक लाइन को तो ठीक कर लिया गया है और कोशिश यही की गई है जो डिरेल हुए जो डब्बे हैं उनको पटरी से हटाया जाए ताकि यहाँ पर फिर से रेलों का संचालन शुरू हो सके। लेकिन कल जिस तरह से यह हादसा हुआ उसमें कई सारे सवाल उठ रहे हैं। लोको पायलट के अनुसार एक धमाका हुआ और उसके बाद कई बोगियां एक के बाद एक डिरेल होती चली गई। हालांकि उत्तर प्रदेश के डीजीपी का कहना है कि किसी तरह का कोई धमाका नहीं है या किसी तरह से इस पटरी को सबोटाज करने की कोशिश नहीं की गई है, कोई टेरर एंगल इसमें निकलकर सामने नहीं आ रहा है। लेकिन फिर भी इस पूरे मामले में जांच जरूर बिठा दी गई है। अब जांच के बाद ही पता चलेगा कि आखिर ये दुर्घटना हुई कैसे। हम आपको बता दें इस दुर्घटना में तीन लोग की मौत हुई थी, तैंतीस लोग घायल हुए थे। सभी को अस्पताल में एडमिट कर दिया गया है। सरकार की तरफ से मुआवजा, रेलवे की तरफ से मुआवजे का ऐलान कर दिया गया है और जो लोग वहां पर फंसे हुए थे उनको अगली ट्रेन से अब अपने अपने घरों की तरफ रवाना भी कर दिया गया है। और असम के सीएम हेमंत बिस्वा शर्मा ने हादसे से जुड़ी बड़ी मांग की है और कहा है कि हादसे से पहले जो धमाके की आवाज सुनाई दी उसकी जांच होनी चाहिए।
दुर्घटना जो हुआ है उसका पहले ब्लास्ट का आवाज भी सुना गया था, पक्का इंक्वायरी होना चाहिए। लेकिन मैं असम का सीएम का नाते मैं ये बोलना चाहता हूं कि अभी तक असम का कोई लोग और रेल में घायल और इंजर्ड का लिस्ट में अभी तक नहीं है।
और गोंडा में ट्रेन हादसे के बाद एनडीआरएफ, एसडीआरएफ से लेकर कई स्तर की टीमें रेस्क्यू में जुटी हुई हैं। इस दौरान ट्रेन में फंसे यात्रियों को बाहर निकाला गया। इसके साथ ही उनके खाने पीने से लेकर हर तरह की सुविधाओं का ख्याल भी रखा गया। स्थानीय लोगों ने भी रखा, रेलवे प्रशासन ने भी रखा। वहीं हादसे वाली जगह से यात्रियों को मनकापुर स्टेशन लाया गया, जहां से स्पेशल ट्रेन से करीब 600 यात्रियों को गोरखपुर भेज दिया गया। इसके लिए रेलवे ने स्पेशल ट्रेन की व्यवस्था की थी। अब गोरखपुर से इन यात्रियों को ट्रेन, बस या फिर अन्य साधनों से उनके गंतव्य तक पहुंचाया जाएगा। और गोंडा में कल हुए ट्रेन हादसे के बाद कुछ ट्रेनों के रूट में भी बदलाव किए गए। Amrapali express, Guwahati express, Gorakhdham express, Vaishali express, Bihar Sampark Kranti, Sapt Kranti express, Satyagraha express, Awadh express, Kushinagar superfast, Bagh express, Shaheed express, जिन्हें कि उनके रूट से बदला गया है, यानी उनके रूट को डाइवर्ट किया गया है।